बॉलीवुड अभिनेत्री Poonam Panday का 32 साल की उम्र में निधन हो गया है। बताया जा रहा है कि वह लंबे समय से कैंसर से जूझ रही थीं। Poonam Panday ने 2013 में फिल्म नशीली नजरें से बॉलीवुड में डेब्यू किया था। उन्होंने कई फिल्मों और टीवी शो में काम किया था। Poonam Panday के निधन की खबर से फिल्म इंडस्ट्री में शोक की लहर है। कई सितारों ने सोशल मीडिया पर उनके निधन पर शोक व्यक्त किया है। उनके सोशल मीडिया हैंडल पर जो पोस्ट शेयर किया गया है, उसमें लिखा है, यह सुबह हमारे लिए दुखद है। हमें यह बताते हुए बहुत दुख हो रहा है कि हमने अपनी प्यारी पूनम को सर्वाइकल कैंसर के कारण खो दिया है। हर व्यक्ति जो कभी भी उनसे मिला, उसे उनसे प्रेम मिला। दुख के इस समय में हम अपनी गोपनीयता का अनुरोध करते हैं। हम उनके द्वारा शेयर की गई हर बात के लिए उन्हें प्यार से याद करेंगे। Poonam Panday को 2022 में कैंसर का पता चला था। उन्होंने अपनी बीमारी के बारे में सोशल मीडिया पर खुलासा किया था। उन्होंने अपनी बीमारी से लड़ने के लिए काफी साहस दिखाया। Poonam Panday के निधन से उनके परिवार, दोस्तों और प्रशंसकों को गहरा दुख हुआ है। उनके निधन से फिल्म और टेलीविजन उद्योग में एक बड़ा खालीपन पैदा हो गया है। Poonam Panday का जन्म 11 मार्च 1991 को हुआ था। उन्होंने 2013 में फिल्म नशीली नजरें से अपने अभिनय करियर की शुरुआत की। उन्होंने तेरे बिन, यमला पगला दीवाना दो, आज ब्लू है पानी पानी, नागिन तीन जैसे फिल्मों और टेलीविजन धारावाहिकों में काम किया है। उन्हें 2022 में कैंसर का पता चला था। उनका निधन 1 फरवरी 2024 को 32 साल की उम्र में हो गया। उनके परिवार, दोस्तों और प्रशंसकों ने उनके निधन पर शोक व्यक्त किया है। फिल्म और टेलीविजन उद्योग के कई लोगों ने उनके निधन पर दुख व्यक्त किया है। सोशल मीडिया पर लोग उन्हें श्रद्धांजलि दे रहे हैं। एक्चुअली में वो हर जगह पर जहां पर भी दिखाई दे रही थी, मुनव्वर फारूकी के बारे में काफी ज्यादा तारीफ कर रही थी कि मुनव्वर ही जीतेगा और एक्चुअली में मुनव्वर फारूकी बिग बॉस 17 की ट्रॉफी तो जीत ही गए हैं, पर Poonam Panday के बारे में क्या आप लोग जानते नहीं हैं? Poonam Panday lockup season one में मुनावारा की के साथ थी और बहुत अच्छी दोस्त थी और बहुत ही ज्यादा टैलेंटेड और बहुत ही ज्यादा प्यारी और एक्चुअली में Poonam Panday के बारे में इवन काफी बार यह भी बात आई है कि वह बिग बॉस में आने वाली है, पर कभी भी जो है वह आई नहीं। और अभी भी जो है सोशल मीडिया पर काफी बार दिखाई दी। काफी ज्यादा ये शॉकिंग है कि आखिरकार ऐसा क्या हो गया। सर्वाइकल कैंसर बताया जा रहा है और इतनी यंग एज में क्या उनकी ट्रीटमेंट नहीं चल रही थी? क्या Poonam Panday ट्रीटमेंट करवा भी रही थी या नहीं, या यह जस्ट एक लास्ट स्टेज में ही आके ऐसा हो गया है?